मध्या प्रदीश में बुजर्गों के सपनों को नई उडार मालनी प्रधान मंत्री श्री नरेंदर मोदीजी के जनकल्यानकारी वीजन और मुख्य मंत्री डॉक्टर मोहन यादर जी के कुशल नेत्रत्व में मत्यप्रदेश सरकार बुजर्गों के जीवन में नई उर्जा और संथोष का संचार कर रही है मुख्य मंत्री तीर्थ दर्शन योजना के अंतरगत अब बुजर्गों को ट्रेन के साथ ही हवाई जहास से पवित्र तीर्थ स्तलों की यात्रा का अफसर मिल रहा है साथ वर्ष से अधिक आयू के आर्थिक रूप से कमजोर और गैर आयकरदाता बुजर्गों के लिए यह योजना केवल एक यात्रा नहीं बलकि शुद्धा और आस्ता की एक सजीव अनुभूती है महीलाओं के लिए आयू में दो वर्ष की अतिरिक्त छूटे यानि उन्हें 58 की आयू से ही योजना का लाब मिल रहा है यह पहल इस बात का प्रवाण है कि सरकार कैसे अपने नागरिकों की भावनाओं और उनकी आस्ता का सम्मान करती है हवाई यातर की सुविधा ना केवल लंबी दूरियों को कम कर रही है बलकि भगवान के दर्शन करने की व्याकुलता को भी शान्त कर रही है तेर्थ यातर के हर चण में बुजर्गों की आँखों में आसू और हिर्दे बे भक्ति की लहरे उमरती है या योजना बुजर्गों को इश्वर के साक्षाद दर्शन कराते हुए उनके जीवन को सार्थत्ता और सुख के दिशा में एक नई रह दिखा रही है मध्यप्रदेश सरकार का प्रयास बुजर्गों की तेर्थ यातरा की पूरी हो रही आस